1985 में पीडित मानवता, करीबी एवं दिव्यांगता के निवारण हेतु नारायन सिवा संस्थान के स्थापना पूज्य गुरुदेव श्री कैलाश जी मानव द्वारा की गई नरही नारायन है के सिध्धानत का अनुसरन करते हुए संस्थान पीडित गरीब दिव्यांग भाई बहनों के उठान हेतु निरंतर निशुल्क कार कर रही है संस्थान द्वारा प्रति दिन 80-100 सफल सुधारात्म कॉपरेशन कर दिव्यांग बंधुओं को सकलांग बनाया जा रहा है अब तक 4,38,453 निशुल्क चिकित्सा की जा चुकी है साथी गंबीर बीमारियों जैसे हिर्दय में छेद, हाथी पाउं, किड़नी खराब होना एवं कैंसर आदी सिक्रस्त गरीब जरुरत मंद भाई बहनों का भी संस्थान द्वारा आर्थिक मदद कर इलाज करवाया जाता है दिव्यांग बंदुओं को आर्थिक रूप से सक्षम बनाने हेतू भी संस्थान सक्रियता से कारिक कर रही है यहां व्यावसाइक प्रिशिक्षन केंद्र में सिलाई, हस्द शिल्प, मोबाईल रिपेरिंग एवं कम्प्यूटर प्रिशिक्षन सेंटर उपलब्द है जहां पर दिव्यांग भाई बहन प्रिशिक्षन लेकर विभिन क्षेत्रों में रोजकार प्राप्त कर रहे हैं संस्थान द्वारा अब तक 3,88,898 कैलिपर, 33,851 आधुनिक क्रित्रिमंग, 2,82,315 वील्चेर, 2,89,288 ट्राइस साइकल जरूरत मंदों को बाटी गई है जबा कारिक यंतरगत 4,000 भाई बहनों का दोनों समय का भोजन करवाया जा रहा है शारिरिक सरक्षमता एवं रोजकारोन मुखी प्रिशिक्षन दिने के साथ दिव्यांगों को समाज की मुख्यधारा में जोडने हेतू भी संस्थान प्रियासरत है इसमें निर्धन एवं दिव्यांग सामोहिक विवाह का आयूजन राश्ट्रिय स्तर की दिव्यांग खेल प्रितियोगिताएं फैशन एवं टैलन्ट शो का आयूजन संस्थान द्वारा किया जाता है घरीब एवं जरुरत मन्द बच्चों हेतू अंग्रेजी माध्यम पोन डिजिटल विद्यालाएं नारायन चिल्डरन अकैडमी का भी संचालन संस्थान द्वारा ने शुल्क किया जा रहा है वंचित गरीब दिव्यांग भाई बहनों के उठ्थान में अती सराहनिय योगदान हेतू संस्थापक परमपुज्य गुरुदेवश्री कैलाश मानब जी को पदमश्री सम्मान से नवाजा गया है मैं भारत की राश्ट्रपती प्रतिभाद देवी सिंग पाटिल व्यक्तिगत गुणों के लिए आपके सम्मानार्थ पदमश्री प्रदान करती हूँ अन्ने कई राश्ट्रिय एबं अन्तराश्ट्रिय सम्मान भी प्राप्त हुए हैं Guinness Book of World Record for the largest wheelchair cricket tournament was organized by Narayan Siva Sansthan at Udaipur, India on 3rd December 2022 Kailas Maanav जी से मेरा लगभग वी स्वष्ट पुराना एक अत्मीर स्वग्द है Kailas Maanav नहीं अब तो वो Kailas Maanav हो है लगभग तीन लाख सतर हजार पोलियो से पीडित बच्चान को अपने पैरों पर खड़ा करना यह है एक विश्व कीमति मार नहीं है वह बात बड़ी बात है Kailas Maanav जी कोई बहुत बड़ी कोई पीट के कोई गुरू परंपरा के या किसी ओदों की घराने के प्रदिदी नहीं है और के घर्दय में गरीबों के लिए विशेस्ता विकलामों के लिए एक पीडा थी एक संतर प्था आज पूरी राष्टर विश्व में नायर्ण सेवा संस्थान सेवा का पर्याय बना है मैं परिश्व पर्याद को बहुत अबने अजर करता मैं बोलता वैसे बहुत कम हो जादा और सब के जहरे में मुस्कान लाने का ये जो प्रयत कर रहे है नाराइन सेवा सच्स्तान के बहुत श्लागनी है तो आति उत्तम सेवा है यही पूजा है नर सेवा ही नाराइन सेवा है जन की पूजा ही जनारदन की पूजा है तो ऐसा ये आदश के साथ उधिश के साथ सिद्धान के साथ ये संस्ता आगे बढ़ रहे है मैं आप सब को बहुत बहुत बदाई देता हूँ हमारी गाड़ी स्टेशन पर जाती है उन वच्चों को ली कराती है यहां उनका उपचार होता है उनका खाना पीना रहना सब कुछ निश्शुर्क रूप से उनकी विवस्ता और सेवाएं इस संस्तान के द्वारा दी जाती है भारत में पोलियो उन्मूलन आधिकारिक तौर पर सो प्रतिशत हो चुका है किन्तु अभी भी सत्तर लाग भाई बहन इस दंश से जूज रहे हैं एवं वंचित दुख पूर्ण जिंदगी निर्वाह कर रहे हैं उन्हें अभी भी इंतजार है आप जैसे सेवा भावी महामना की मदद का आप श्री भी आगे आएं और मानपता की सेवा के इस यग्य में हमारे साथ जुड़कर अपनी आहूती देवें यही करबध प्रार्थना है